ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नास्तक्षर्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। ओम कल्याणकारी कानों से सुने हे देवताओं, देखें नेत्रों से पूजा करने योग्य, स्थिर अंगों से स्तुति गान करने की तन में आशा करें देवहित द्वारा जो आयु है। कुशल हमें इंद्र तीव्रता के स्वामी, कुशल हमें पूषण विश्व के ज्ञाता, कुशल हमें ताक्षर्य सुरक्षा चक्र, कुशल दो हमें बृहस्पति। ओम शांति शांति शांति। ओम नमः परमात्मने। हरि ओम। षष्ठम प्रश्न। अथ हैनं सुकेशा भारद्वाजः प्रपच्छ। भगवन् हिरण्यनाभः कौसल्यो राजपुत्रो मामुपेत्य एतं प्रश्नमपृच्छत्। षोडशकलं भारद्वाज पुरुषं वेत्थ, तम् अहं कुमारं ब्रुवं न अहम् इमं वेद। यदि अहम् इमम् अवेदिशं कथं तेन अवक्ष्यमिति समूलो। वा एष परिशुष्यति यो अनृतम् अभिवदति। तस्मान्न अर्हमि अनृतं वक्तुं स तूष्णीं रथम् आरूढ्य प्रवव्राज। तम त्वा पृच्छामि क्वासौ पुरुष इति। अब उसको सुकेशा भारद्वाज पूछा, भगवान कौशल के राजपुत्र हिरण्यनाभ ने मुझे समीप आकर ये प्रश्न पूछा, हे भारद्वाज, सोलह भागों वाले पुरुष को जानते हो? मैंने कुमार को कहा, नहीं मैं इसको जानता हूँ। यदि मैं इसे जानता होता कैसे तुम्हें नहीं बोलता। ऐसे समूल कदाचित वह सूखता है जो झूठ बोलता है, इसलिए नहीं झूठ बोलने में समर्थ हो सका। वह मौन रहकर रथ पर आरूढ़ होकर चला गया। वह तुमसे पूछता हूं, कहाँ है पुरुष ऐसे? व्याख्या। प्रश्नोपनिषद का छठा तथा अंतिम प्रश्न भगवान पिप्पलाद से सुकेशा भारद्वाज ने किया है। वे कहते हैं कि भगवान कौशल के राजपुत्र हिरण्यनाभ ने मेरे समीप आकर मुझसे प्रश्न किया कि हे भारद्वाज, सोलह भागों वाले पुरुष को जानते हो? जो झूठ बोलता है वह सूख जाता है, इसलिए तब मैंने उस कुमार को कहा, मैं इसको जानता नहीं हूँ। यदि मैं इसे जानता होता तो तुम्हें कैसे नहीं बताता। तब वह हिरण्यनाभ मौन रहकर रथ पर आरूढ़ होकर चला गया। अब इस प्रश्न को मैं आपसे पूछता हूं कि कहाँ है वह पुरुष?
यहाँ पर भी हमें प्रश्न करने वाले के नाम को समझना होगा ताकि हम उसके प्रश्न को समझ सकें। अपितु यहाँ पर प्रश्नकर्ता सुकेशा भारद्वाज हैं, किंतु वास्तविक प्रश्नकर्ता हिरण्यनाभ हैं। तो हमें यहाँ पर सुकेशा भारद्वाज को भी समझना होगा और हिरण्यनाभ को भी समझना होगा। चलिए पहले सुकेशा भारद्वाज के नाम के अर्थ को समझते हैं। सुकेशा शब्द का सीधा अर्थ होता है सुंदर केशों वाला, और प्रायः लोग यहीं पर रुक जाते हैं और पूरे संदेश को नहीं समझ पाते। केशों का हिंदू ग्रंथों में बहुत महत्व है। हमारे सभी भगवानों के केशों का विवरण हमें ग्रंथों में देखने को मिलता है। जैसे भगवान शिव जटाधारी हैं, माता काली के केश खुले रहते हैं, माता गौरी के केश बंधे रहते हैं, भगवान कृष्ण के केश घुंघराले होते हैं, वहीं राधा रानी के केश चोटी में बंधे होते हैं। इन सभी विवरणों में गहरा रहस्य छिपा हुआ है। मूलतः केश हमारी मनोवस्था को दर्शाते हैं, जहां बंधे केश संयम का प्रतीक है तथा खुले केश स्वच्छंदता का प्रतीक हैं। भगवान शिव संयम में सबसे ऊपर माने गए हैं, इसलिए वे जटाधारी हैं, जबकि श्री कृष्ण सदा मुक्त हैं, इसलिए उनके केश खुले एवं घुंघराले हैं। माता काली असंयमित शक्ति है, इसलिए उनके केश सदा खुले रहते हैं, जबकि माता गौरी संयमित शक्ति है, इसलिए उनके केश बंधे रहते हैं। इसी प्रकार राधा रानी के केश चोटी में बंधे रहते हैं, जो उनके किशोरी होने का प्रतीक है, जिस आयु में कुंवारी स्त्री को संयम में रहना चाहिए। भगवान कृष्ण को केशव कहा जाता है, अर्थात वह जिसने केशी राक्षस का वध किया। केशी राक्षस एक अश्व के रूप में गोकुल में आया था। अश्व के केश सदा खुले एवं अनर्गल रहते हैं, जो मन के संयम को भंग करने का प्रतीक है। इसलिए केशी राक्षस मन के संयम को भंग करने वाला है, जिसका वध करने वाले श्री कृष्ण हैं, जो उसके पश्चात फिर गोकुल में संयम को पुनः ले आते हैं। इसलिए सुकेशा नाम से यहाँ अर्थ केवल सुंदर केशों वाला नहीं है, अपितु सुंदर केश यहाँ पर सुंदर मनोस्थिति के सूचक हैं। आइए अब भारद्वाज शब्द के अर्थ को समझते हैं। वैसे तो हमें भारद्वाज मुनि का विवरण सभी हिंदू ग्रंथों में देखने को मिलता है, किंतु भारद्वाज शब्द का मूल अर्थ हम इस बात से समझ सकते हैं कि चकवा जो एक प्रकार का पक्षी है, उसके लिए भी संस्कृत में भारद्वाज शब्द का ही उपयोग होता है। अब भारद्वाज शब्द को देखिए, इसको हम तीन भागों में विभाजित कर सकते हैं, भार प्लस द्वा प्लस ज, अर्थात दो के भार से जनित। इस प्रकार भारद्वाज शब्द का अर्थ दो के जोड़े से संबंधित है। ऋग्वेद के दूसरे मंडल के उनचालीसवें सूक्त का तीसरा मंत्र अश्विन कुमारों को चकवे के जोड़े के रूप में संबोधित करता है।
चकवा को लेकर प्राचीन काल से किंवदंती चली आ रही है कि चकवा और चकवी दिन के समय एक दूसरे के साथ प्रेम पूर्वक एक जोड़े के रूप में रहते हैं, किंतु रात हो जाने पर वे बिछड़ जाते हैं। इसलिए चकवा के लिए कबीरदास जी कहते हैं, सांझ पड़े बीतबे चकवी दिन ही रोए, चल चकवा वह देश को जहाँ रैन नहीं होए। अर्थात सांझ होते समय चकवी रोती है और चकवा से कहती है कि चल उस देश को चलते हैं जहाँ कभी रात नहीं होती। इस प्रकार चकवा और चकवी ईश्वर तथा जीव के बीच के दिव्य प्रेम का सूचक हैं, जहाँ चकवा परमात्मा है और चकवी जीवात्मा है। तो भारद्वाज वास्तव में वह व्यक्ति है जिसने ईश्वर के प्रति दिव्य प्रेम को प्राप्त कर लिया है, जिसे भक्ति कहा जाता है। यह भक्ति जो प्राप्त कर लेता है, वह फिर ईश्वर को बिना जाने रह नहीं सकता। इसलिए सुकेशा भारद्वाज भगवान पिप्पलाद से पुरुष को जानने के विषय में यहाँ पूछ रहे हैं। अंत में आइए अब हिरण्यनाभ शब्द के अर्थ को भी समझते हैं। तो हिरण्यनाभ वो हैं जिन्होंने सुकेशा भारद्वाज से यह प्रश्न किया। हिरण्यनाभ शब्द को हम दो शब्दों में विभाजित कर सकते हैं, हिरण्य तथा नाभ। हिरण्य शब्द का अर्थ होता है स्वर्ण और इसका अर्थ वीर्य भी होता है। वैसे तो ये दोनों एक दूसरे से पृथक प्रतीत होते हैं, किंतु वास्तव में ये दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं। स्वर्ण एक ऐसा धातु है जो सदा एक समान रहता है, इसलिए इसे आत्मा का सूचक माना गया है। यही कारण है कि राधा रानी का वर्ण स्वर्णिम है, क्योंकि वे भगवान कृष्ण से अत्याधिक प्रेम करती हैं। वीर्य के द्वारा एक जीव से दूसरा जीव उत्पन्न होता है और इस प्रकार से अव्यय आत्मा का परिवहन वीर्य द्वारा ही होता है। और आत्मा क्योंकि परिवर्तनशील नहीं है, इसलिए वह स्वर्ण के अनुरूप है। तो इस प्रकार से वीर्य और स्वर्ण दोनों एक दूसरे से संबंधित हो जाते हैं आत्मा द्वारा। यही कारण है कि भगवान शिव का वीर्य स्वर्ण का है, क्योंकि वे शुद्ध आत्मा हैं। तो इस प्रकार हिरण्य के गर्भ में प्रवेश से ही यह संसार उत्पन्न हुआ है, जिसका विवरण हम हिरण्यगर्भ सूक्त में देखते हैं। नाभ का अर्थ होता है केंद्र या फिर नाभि। जब हम गर्भ में होते हैं तो माँ से अपनी नाभि द्वारा ही जुड़े होते हैं। इस प्रकार हमारे शरीर की नाभि का विशेष महत्व है, क्योंकि यह ही वह चक्र है जिससे हम अपने शरीर से जुड़े हुए हैं। शरीर की नाभि से यदि जीव शरीर से जुड़ा है तो इसी प्रकार ब्रह्मांड की नाभि से ईश्वर इस संसार से जुड़ा है। अर्थात जिसकी नाभि हिरण्य है, वह परम पुरुष परमात्मा है। तो जब हिरण्यनाभ ने सुकेशा भारद्वाज से पूछा कि क्या तुम सोलह भागों वाले पुरुष को जानते हो, तो यह मूल रूप से दर्शाता है कि ईश्वर प्रेमी से ईश्वर ने पूछा कि मुझे जानते हो क्या? अपने भक्तों से ईश्वर सदा यह प्रश्न करते रहते हैं ताकि उनको अपनी ओर आकर्षित कर सकें। सुकेशा भारद्वाज इस प्रकार से सभी प्रश्नकर्ताओं में से इस समय ज्ञान एवं भक्ति में सबसे उन्नत स्थिति में है।
तस्मै सहोवाच इह वान्तः शरीरे सौम्य स पुरुषो यस्मिन्नेताः षोडशकलाः प्रभवन्तीति। उसके लिए वह बोला, यहाँ निश्चित ही भीतर शरीर में सोम से प्रेम करने वाला वह पुरुष जिसमें ये सोलह भाग ऐसे प्रकट होते हैं। स इच्छा चक्रे कस्मिन् अहम उत्क्रांत उत्क्रांतो भविष्यामि, कस्मिन् वा प्रतिष्ठिते प्रतिष्ठास्यामीति। उसने विमर्श किया, मैं किसमें से बाहर निकलने से बाहर निकलूँगा, किसमें कदाचित स्थित होने से स्थित रहूँगा ऐसे। स प्राणमसृजत प्राणाच्छ्रद्धां खम वायुर्ज्योतिरापः पृथिवी इंद्रियं मनः अन्नम अन्नाद्वीर्यं तपो मंत्राः कर्मलोका लोकेषु च नाम च। उसने प्राण सृजित किया, प्राण से श्रद्धा, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, इंद्रियाँ, मन, अन्न अन्न से वीर्य, तप, मंत्र, कर्म और लोक, और लोकों में नाम। व्याख्या। भगवान पिप्पलाद सुकेशा भारद्वाज के प्रश्न पर कहते हैं कि वह सोम से प्रेम करने वाला पुरुष शरीर के भीतर ही उपस्थित है, जिसमें से ये सोलह भाग आगे प्रकट हुए हैं। भीतर बैठे हुए उस पुरुष ने विमर्श किया, अर्थात स्वयं को अनुभव करने का निश्चय किया और तब उसने संसार उत्पन्न किया। तो जिस प्रकार नेत्र यदि कुछ देखे नहीं तो हमें उनके होने का आभास नहीं होता, ठीक उसी प्रकार स्वयं को अनुभव करने के लिए पुरुष ने ये जगत उत्पन्न किया ताकि वह स्वयं शरीर में स्थित रहकर बाहर कुछ अनुभव कर सके। उसने तब सोलह भाग उत्पन्न किए, जिसमें उसने सबसे पहले प्राण सृजित किया। प्राण से उसने श्रद्धा, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, इंद्रियाँ, मन, अन्न ये उत्पन्न किए। आगे उसने अन्न से वीर्य, तप, मंत्र, कर्म और लोक उत्पन्न किए और आगे लोकों में नाम उत्पन्न किए। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि पुरुष ने ही इस संसार की उत्पत्ति की और आगे वह ही शरीर में बैठे हुए संपूर्ण जगत को अनुभव करता है और इस लीला का आनंद लेता है। यहाँ पर जो उत्पत्ति की श्रृंखला का वर्णन भगवान पिप्पलाद ने दिया है, आइए उसको समझ लेते हैं। उन्होंने कहा कि पुरुष ने सर्वप्रथम प्राण को सृजित किया, जिसमें से श्रद्धा, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, इंद्रियाँ, मन और अन्न उत्पन्न हुए। यहाँ प्राणों से सभी का उत्पन्न होना समझ आता है, किंतु श्रद्धा का उत्पन्न होना नहीं समझ आता। श्रद्धा को हम आस्था मानते हैं और आस्था का प्राण से कोई संबंध प्रत्यक्ष प्रतीत नहीं होता, इसलिए हमें श्रद्धा शब्द को ठीक से समझना होगा। श्रद्धा शब्द को यदि हम दो भागों में तोड़ें तो ये होता है श्रद्ध प्लस धा, जहाँ श्रद्ध धातु हृदय से संबंधित है और धा धातु धारण करने से संबंधित है। तो इस प्रकार से श्रद्धा शब्द का अर्थ होता है वह जिसे हृदय में धारण किया जाता है। प्रायः आस्था व्यक्ति के हृदय में ही धारण होती है, इसलिए श्रद्धा और आस्था को एक ही कहा जाता है। किंतु वास्तव में श्रद्धा का अर्थ आस्था से अधिक व्यापक है। जो कुछ भी हृदय में धारण किया जाता है, वह सब श्रद्धा है। गीता में श्री कृष्ण ने कहा है कि सभी व्यक्तियों में श्रद्धा होती है, जो उस व्यक्ति की प्रकृति है। प्राण ही शक्ति को उत्पन्न करते हैं, जो कि प्रकृति की उत्पत्ति है। और प्रकृति की उत्पत्ति में तीन गुणों का उदय होता है। इन तीन गुणों के आधार पर ही सभी भूतों की प्रकृति निर्धारित होती है और वह ही श्रद्धा है जिसको यहाँ इंगित किया गया है। श्री कृष्ण ने भी गीता के सत्रहवें अध्याय के आरंभ में श्रद्धा को प्रकृति ही कहा है कि व्यक्ति की जो प्रकृति होती है, वह ही उसकी श्रद्धा होती है। तो जीव की प्रकृति जो होती है, वह प्राणों से उत्पन्न होती है, उस विषय में यहाँ पे कहा गया है। प्रकृति से ही आगे फिर आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी, इंद्रियाँ और मन उत्पन्न होते हैं। मन तथा इंद्रियों से जीव जो विषय भोग करता है, वह ही अन्न है जो इंद्रियों और मन की उत्पत्ति से आगे उत्पन्न होता है। भगवान पिप्पलाद आगे कहते हैं कि अन्न से वीर्य, तप, मंत्र, कर्म और लोक उत्पन्न हुए तथा लोकों में नाम उत्पन्न हुए। अन्न ही विषय भोग है और विषय भोग से हमारे संस्कार उत्पन्न होते हैं। ये संस्कार सूक्ष्म रूप से वीर्य में जीन्स के रूप में स्थापित हो जाते हैं और आगे की पीढ़ियों में संचारित कर दिए जाते हैं। विषय भोग से ही सांसारिक संघर्ष उत्पन्न होता है, जो तप है। यह तप जब संसार के लिए किया जाता है तो जीव को बाँध देता है, किंतु यदि यह ही तप ईश्वर के लिए किया जाए तो जीव को मुक्त कर देता है। मन जिस विषय भोग में लगता है, वह मन का मंत्र बन जाता है तथा जिस कार्य को करने का संकल्प करता है, वह कर्म बन जाता है। तप, मंत्र और कर्म द्वारा ही आसक्ति उत्पन्न होती है, जो जीव की गति निर्धारित करती है। ये गति ही जीव के लोक को निर्धारित करती है और इस प्रकार से लोक में उपस्थित सभी वस्तुओं को उनकी प्रकृति के अनुसार नाम दे दिए जाते हैं। ऐसे एक पुरुष से ही सभी नाम रूप उत्पन्न होते हैं और इस प्रकार से पुरुष की ये सोलह कलाएँ अर्थात भाग हम देखते हैं। स यथेमा नद्यः स्यन्दमानाः समुद्रायणाः समुद्रं प्राप्यास्तं गच्छन्ति भिद्येते तासां नामरूपे समुद्र इत्येवं प्रोच्यते। एवमेवास्य परिदृष्टुरिमः षोडशकलाः पुरुषायणाः पुरुषं प्राप्यास्तं गच्छन्ति भिद्येते चासां नामरूपे पुरुष इत्येवं प्रोच्यते। स एषो अकलो अमृतो भवति तदेष श्लोकः।
वह जैसे नदियां बहकर समुद्र में गिरकर समुद्र को प्राप्त होकर जाती हैं विनाश को, उनको नाम रूप में समुद्र ही अब कहते हैं। उसी प्रकार इसका संपूर्ण दर्शन करके यह सोलह भाग पुरुष में गिरकर पुरुष को प्राप्त होकर जाते हैं विनाश को, और उनको नाम रूप में पुरुष ही कहते हैं। वह ऐसे भाग रहित अमृत होता है, वह ये श्लोक है। अरा इव रथनाभो कला यस्मिन् प्रतिष्ठिता तम वेद्यम पुरुषम वेद यथा मावो मृत्युः परिव्यथा इति। अरा जिस प्रकार रथ की नाभि के भागों जैसे उसमें स्थित होती हैं, उस जानने योग्य पुरुष को जानो ताकि तुम नहीं मृत्यु से चिंतित हो ऐसे। तान होवाच एतावदेव अहम एतत् परम ब्रह्म वेद नातः परम अस्ति इति। उनको कहा, इतना ही मैं उस परम ब्रह्म को जानता हूं, नहीं उससे परम है। ते तमर्चयांतस्त्वं हिनः पिता यो अस्माकम अविद्यायाः परम पारम तारयसि इति। नमः परम ऋषिभ्यो नमः परम ऋषिभ्यः। उन्होंने उसकी अर्चना की, तुम ही हमारे पिता हो जो हमारी परम अविद्या को पार करवाते हो ऐसे। नमन परम ऋषियों को, नमन परम ऋषियों को। व्याख्या। अंत में भगवान पिप्पलाद जीव एवं परमात्मा की एकता को बताते हुए कहते हैं कि जैसे नदियां जब बहकर समुद्र में गिर जाती हैं तो उनको नाम रूप में समुद्र ही कहते हैं। उसी प्रकार सोलह कला वाले पुरुष में गिरकर सभी नाम रूप पुरुष ही हो जाते हैं और अमरता प्राप्त करते हैं। जिस प्रकार रथ के पहिए की नाभि से अरा अर्थात स्पोक्स बाहर की ओर निकलते हुए पहिए को धारण करते हैं, किंतु नाभि के न होने पर वे पहिए को धारण नहीं कर सकते, उसी प्रकार तुम्हें उस जानने योग्य पुरुष को जानना चाहिए ताकि तुम मृत्यु को समझ सको और उससे चिंतित नहीं रहो। यह कहकर भगवान पिप्पलाद ने कहा कि केवल इतना ही मैं परब्रह्म के विषय में जानता हूँ, इससे अधिक मैं नहीं जानता। तब सभी ने उनकी अर्चना की और कहा कि तुम ही हमारे पिता हो जो हमें हमारी परम अविद्या से हमें पार करवाते हो। नमन है परम ऋषियों को, नमन है परम ऋषियों को। जैसा कि हमने पिछले मंत्रों में समझा कि सभी भूत अनेक नाम रूपों में परम पुरुष से ही उत्पन्न हुए हैं। ये नामों और रूपों का भेद विषय भोगों के आधार पर जीव द्वारा किए गए तप, मंत्र और कर्मों के आधार पर ही हुआ है। प्रकृति के जिन भी गुणों को हमने अपने हृदय में धारण किया है, उनके द्वारा ही हमने अपना अन्न अर्थात विषय भोग किया है और इस विषय भोग से ही हमारी गुणों में आसक्ति हुई है, अर्थात हमारी श्रद्धा से ही हमने नाम रूप प्राप्त किया है।
ये जो नाम रूप है, यह अन्न के आधार पर परिवर्तनशील है और इस प्रकार इसके अस्तित्व का अभाव है। किंतु हमें इसका भाव प्रतीत होता है क्योंकि यह परिवर्तनशील है और हमारा ध्यान केवल परिवर्तनशील पर ही होता है। इस प्रकार से जो सदा निश्चल है, उसको हम भूल जाते हैं और इसलिए हम परम पुरुष को भूल गए हैं। अपितु वह परम पुरुष ही हमारा सच्चा स्वरूप है, किंतु हम उसको नहीं जानते क्योंकि हम स्वयं के नाम रूप के अस्तित्व को बनाए रखना चाहते हैं और इसलिए सत्य को देखना ही नहीं चाहते। अभाव का भाव सिद्ध करने हेतु जिसका भाव है, हम उसको देखते ही नहीं। नाम रूप जो कि परिवर्तनशील है, निश्चित ही विनाश को प्राप्त हो जाएँगे और हम वह नहीं हैं, परंतु तब भी हम उनकी मृत्यु का भय करते हैं। अर्थात जिसका अभाव है, हम उसको स्वयं मान लेते हैं और आगे व्यर्थ ही मृत्यु से भय करने लगते हैं। यदि हम ये नाम रूप से आसक्ति को त्याग दें तो हमारी सारी समस्याओं का हल हो जाएगा। किंतु हम इस आसक्ति को त्याग नहीं पाते क्योंकि अपनी पहचान को खोना हम नहीं चाहते। जैसे नदियाँ समुद्र में मिलकर समुद्र ही हो जाती हैं, वैसे हमें भी परम पुरुष को पाने के लिए अपने नाम रूप को खोना होगा। यदि आप भारतीय हैं तो आप किसी अन्य राष्ट्रीयता के नहीं हैं और इस प्रकार से आप परम पुरुष नहीं हैं क्योंकि परम पुरुष की कोई राष्ट्रीयता नहीं है, वह राष्ट्रीयता के परे है। तो यदि आप भारतीयता से ही चिपके रहना चाहते हैं तो आप राष्ट्रीयता के परे नहीं जा सकते और यदि आप राष्ट्रीयता के परे नहीं जा सकते तो आप परम पुरुष को नहीं प्राप्त कर सकते। तो यदि आपको परम पुरुष बनना है तो आपको अपने भारतीय होने को त्यागना होगा। ठीक इसी प्रकार और भी जो अन्य नाम और रूप आपने पकड़े हुए हैं, यदि आप उन सबको त्याग दें तभी आप परम पुरुष को जान सकेंगे। केवल इस नाम रूप के त्याग से ही जीव अमरता को प्राप्त कर सकता है, क्योंकि ये जो सभी नाम रूप हमने पकड़ रखे हैं ये सभी नश्वर हैं और एक न एक दिन ये नष्ट हो ही जाएँगे। प्रायः हम इस त्याग को करने से घबराते हैं क्योंकि ऐसा करना मृत्यु के ही अनुरूप है। हमारे भीतर एक शून्य है जिसको हम कभी देखते नहीं क्योंकि हम उसे देखने से डरते हैं। उसको देखना मृत्यु को सीधे अपने समक्ष देखने के अनुरूप है। इसलिए जैसे ही हम रिक्त मन होते हैं, हम किसी न किसी अन्य क्रिया में लग जाते हैं ताकि हम उस शून्यता को ना देखें। लोग फ़ोन देखने लगते हैं, टीवी देखने लगते हैं या किसी से बात करने लगते हैं, क्योंकि बिना क्रिया के वह शून्य हमें खाने को दौड़ता है। किंतु यदि आप इस शून्य से न डरें और उसे अपना लें तो वह आपके लिए मुक्ति का द्वार खोल देगा, क्योंकि उस शून्य में कोई नाम रूप नहीं है, अपितु सभी नाम रूप उसी शून्य में से आ रहे हैं। वह शून्य ही संसार रूपी चक्र की नाभि है, जिसमें से अनेक नाम रूप अरा के रूप में बाहर संसार में प्रक्षेपित हैं।
यदि नाभि न हो तो अरा का आधार भी नहीं रहेगा और इस प्रकार से अरा जो है वह नष्ट हो जाएगी। अब अरा जो है वह तो घूमते रहते हैं, इस प्रकार से परिवर्तनशील हैं, किंतु नाभि जो कि केंद्र में है वह सदा स्थिर रहती है, उसमें कभी कोई परिवर्तन नहीं होता। इसलिए यदि आपको परम पुरुष तक जाना है या आपको इस संसार का जो उद्देश्य है उसको प्राप्त करना है या आपको परम पद की प्राप्ति करनी है तो आपको अरा नहीं बनना है, आपको नाभि बनना है। अर्थात आपको अपनी सभी उपाधियों को त्यागना होगा और जब आप अपनी सभी उपाधियों को त्यागेंगे तो आप मृत्यु को जाएंगे, किंतु आप तब परम पुरुष में विलीन हो जाएंगे और इस प्रकार से अमरता को प्राप्त करेंगे। ओम भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवांसस्तनुभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नास्तक्षर्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ओम शांतिः शांतिः शांतिः। ओम कल्याणकारी कानों से सुने हे देवताओं, देखें नेत्रों से पूजा करने योग्य, स्थिर अंगों से स्तुति गान करने की तन में आशा करें देवहित द्वारा जो आयु है। कुशल हमें इंद्र तीव्रता के स्वामी, कुशल हमें पूषण विश्व के ज्ञाता, कुशल हमें ताक्षर्य सुरक्षा चक्र, कुशल दो हमें बृहस्पति। ओम शांति शांति शांति।